हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चेनल दिपल मोहित सिंधव आज हम भाकरी बनाने वाले हैं आप गुजराती हो और भाकरी क्या है ये पता ना हो एसा तो हो ही नहीं सकता गुजरात में भाकरी नॉर्मली सुबह में ब्रेकफास्ट में और शाम को हम लोग खाने में भाकरी औ इतना आटा लिया है इह दिखेंए यहां पर मैं भाकरी में ढालती हूँ यहां पर 4 बंच चार ऑल रही हूँ कि है क्यां था है मैंने यहां पर गेहु का करकर आटा लिया है चौ 17 उसका नॉर्मली रोटी जैसा आटा लेंगे तो वो बहुत ज्यादा सॉफ्ट और अच्छी नहीं बनेगी तो यहाँ पर आप करकर आटा ले तो वो बहुत ज्यादा टेश्टी बनेगी और यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक छोटा चमच जितना नमक डाल रही हूँ उसके बाद हम लोग यहाँ पर भाजू के गेस में मैंने पानी गरम करने के लिए रखा है अगर आप चाहे तो नौर्मली पानी भी यूज कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर गरम पानी हो तो भाखरी बहुत ज्यादा टेश्टी बनती है तो मैं गरम पानी यूज कर रही हूँ अब इन सारी चीजों को गेहू का आटा और ओल और नमक इन तीनों चीजों को हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से तब तक हमारा बाजू में जो पानी रखा है वो भी गरम हो जाएगा पानी बहुत ज्यादा गरम नहीं करना है बस थोड़ा सा आपके हाथ ना जले उतना ही गरम करना है तो अभी बाजू में पानी गरम हो रहा है इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इमें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके एक डो तैयार करूंगी यह देखिए बहुत ज़्यदा पानी एक साथ में मत डाल दे नहीं तो आपका जो आटा है वो एकदम सॉफ्ट बन जाएगा रोटी जैसा तो उसकी भाकरी बहुत ज़्यदा अच्छी नहीं बनेगी यहाँ पे गेहूं का आटा हम लोग करकर आ लिया है और आटा हम गुंदेंगे वो भी एकदम टाइट होगा बिल्कुल नरम नहीं होना चाहिए थोड यहाँ पे मुझे और थोड़े से पानी की जरूरत है तो मैं इसमें और थोड़े सा पानी डाल रही हूँ बस ऐसे ही थोड़े थोड़े पानी डाल डालके आप उसका डो तयार कीजिए यहाँ पे मुझे और थोड़े से पानी की जरूरत लग रही है तो बस मैं अपने हथेली में थोड़ा सा पानी डालके उस पे से स्प्रिंकल करके मैं उसको पूरा आटाए से गुंद लूँगी यह देखिए अब हमारा डो तयार होने के हो गया है इस तरह से हमने एकदम टाइट आटा गुंदा है आप पी ऐसा ही बनाईए नहीं तो आपकी फाकरी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं बनेगी अब इसके हम चार पार्ट्स कर देंगे मैंने पहले से यह मिजर्मेंट करके अपनी जो मुठी होती है उससे यह मिजर्मेंट करके ही मैंने आटा गुंदा था तो इस तरह से हम पार्ट्स कर लेंगे चार पार्ट्स बने है इसके अब यहां पे मैंने भाखरी बनाने के लिए मुझे जो भी चाहिए वो सब चीजे मैंने जमा कर ली है मैंने यह मिट्टी का जो तवा ले लिया है, बेला, चकला और एक चिपा लिया है और में गे स्टार्ट कर दूँगी अब उसके बाद हम लोग भाकरी बेलना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे मैंने पहले से पार्ट्स करके रखे थे उसको हम थोड़ा सा ऐसे गुंद लेंगे चकले पे रखे इस तरह से यह देखिए अब मैं बेलना स्टार्ट कर रही हूँ इससे आपको बेलना है सब तरह से एकदम अच्छी होनी चाहिए ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपकी नारुप पतली रखो या बीच में पतली रखो ऐसा कुछ भी नहीं है आप अच्छे से इस तरह से ही बेल सकते है इसको भाकरी को ये देखिए अब मेरी पाकरी बन गई है अब मैं इस बेलन है उसका जो पिछला पाठ है उससे इस तरह से उसमें थोड़ा थोड़ा उसको प्रेस कर दूँगी ताकि हमारी पाकरी फूले ना फूली हुई पाकरी बहुत ज़्यदा अच्छी नहीं लगती है तो मैं इसको ऐसे प्रेस कर देती हूँ यहाँ पे तवा गरम हो गया है तो मैंने पाकरी डाल दी है उसपे और यहाँ पे मैंने दूसरी पाकरी बनाना स्टार्ट कर रही हूँ तब तक हमें वो जो तवा गरम था उस पे एक साइड से फाकरी थोड़ी थोड़ी शेकने लगेगी बहुत ज्यादा एक ही बार में नहीं शेक देनी है बस थोड़ा सा सेक चाहे उसके बाद हम उसकी साइड पलट लेंगे यह देखिए अब हम फाकरी की साइड है वो पलट देंगे यहाँ पर मैं थोड़ा सा केमेरा एड़ेस कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख पाए अब हम क्या करेंगे कि एक सोफ्ट टोवेल ले लेंगे यह साब पतला सा रुमाल जैसा और उसको ऐसे प्रेस करते चाहेंगे और भाकरी शेकते चाहेंगे तो यह हर तरफ से अच्छे से से शेक चाहेगी वरना वो किनारों पे थोड़ी सी कच्छी रह जाएगी यह देखिए इसे पलट पलट के आप उसको अच्छे से जहां पे आपको कच्छी लगे वहाँ पे इस तरह से आप उसको थोड़ी सा प्रेस कर दे रुमाल से यह देखिए पिछे की तरफ से भी अच्छे से से शेक गई है अब इसे ही रुमाल से हम लोग प्रेस करते करते हम लोग देखते जाएंगे कि कहां पे कच्छी है और किनारों पे इस तरह से प्रेस करते करते आगे की साइड भी हम लोग अच्छे से उसको शेक लेंगे ये देखिए ऐसे आप इसको नॉर्मली सुबो में ब्रेकफास्ट में चाई के साथ या शाम को आप सब्जी के साथ उसको परोष सकते हैं ये बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है अब मेरी फाकरी बन गई है तो मैं इसे एक डीश पे लेकिए डीश पे मैंने यहाँ पे ले ली है और मैं उस पे थोड़ा सा बटर डाल के उसको तुरंत आप ऐसे ही साव कर सकते हैं ऐसे भी वो बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है ये देखिए यहाँ पे मैं बटर को थोड़ा सा स्प्रेड कर दूँगी पूरे किना रोपे और हर जगा पे अब ये हमारे भाकरी साव करने के लिए एकदम रेडी है ये देखिए अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थेंक्स पर वोचिंग बाई बाई मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई